कि यह बिलेक हंगस के संक्रमन की घंटना सामने आ रही है और वह बहुत भयानक है तो सुनाएं आपको जो खेक्ट होता है बाकी जो प्रभाव होते हैं किसी का पूरा जबड़ा ही निकाल दाना पूरा आप निकालने पड़े हैं यह पहरा चिस्ता का विश्य है इसमें नाग मौदाद आप मस्तिस्क और बाकी अंग भी संक्रमन हो जाते हैं और अभी तक पचास रोग्यों की पुष्टी अब तक भी है पूरे प्रदेश में यह हमारी ड्यूपी है कि ब्लैक फंगस जैसी गंभीर बीमारी तो कोविस के बाद होती है उसका उफ्टार भी हम सुनिश करें और इसके लिए पुरे इलाज का फ्रोटोकाल जारी तिया जाए इस वीमारी के कारण क्या है लक्षन क्या है निदान क्या है इलाज क्या है साबदानी क्या रखी जानी चाहिए इलाज के प्रोटोकाल के अंसार उप्चार फ्रिश्चित क्या जाए उप्चार महंगा होता है इसे मामले जो आएंगे उसमें भी राजसासन ऐसे पैसेंट्स को भरकूल सहयोग करेगा वो आर्थिक दृष्टी से कमजोर है वांपूल के भी तुर्क इलाज दी व्यवस्ता सुनिश्चित करने का पूरा प्रयास करेंगे प्रयास